Hello everyone, welcome back to my channel. Hope you are doing well. तो आज की इस वीडियो में हम बनाने वाले हैं आम पन्ना, कैरी पन्ना, जिसे बनाना काफ़ी इजी है और एक refreshing drink है। फटाफट से बन भी जाता है और काफ़ी टेस्टी भी होता है। तो चलिए फटाफट से बनाना शुरू करते हैं। और शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ ही साथ बेल आइकन को ज़रूर दबाइए। आम पन्ना बनाने के लिए मैंने यहाँ तीन कैरियाँ ली हैं जो छोटी छोटी हैं और लगभग 250 ग्राम हैं। तो इनको मैंने छील के और छोटे छोटे पीसेस में काट लिया है। लगभग डेढ़ cup के बराबर ये पीसेस बने हैं। इनको डाल दूँगी मैं एक पैन में और दो cup इसमें ऐड कर दूँगी पानी। पानी डालने के बाद मैं इसमें ऐड करूँगी एक चम्मच सौंफ, जिससे कैरी में जो पन्ना बनेगा अच्छा सा फ्लेवर आएगा ड्रिंक में। आधा चम्मच काली मिर्ची पाउडर, थोड़ा सा नमक, वाइट नमक मैंने ऐड किया है, साथ ही थोड़ा सा डाला मैंने ब्लैक नमक और आधा चम्मच डाला मैंने भुना हुआ जीरा पाउडर। और ढक कर पाँच मिनट के लिए इसे पकाएंगे जब तक हमारी कैरियाँ सॉफ्ट ना हो जाएं। तो ये लीजिए पाँच मिनट हो चुके हैं और कैरियाँ हमारी बिल्कुल अच्छे से पक चुकी हैं। फोक की मदद से इस तरह से चेक करेंगे तो ये बिल्कुल अच्छे से पक चुकी हैं और मैशर की मदद से मैं इनको हल्के से मैश कर दूंगी। तो आप देख सकते हैं बिल्कुल अच्छे से मैश हो रही है, बिल्कुल अच्छे से पक चुकी हैं। और अब गैस की फ्लेम को बंद करके इन्हें ठंडा होने देंगे। जब ये बिल्कुल ठंडा हो जाएंगे तब हम इनको एक जार में डालकर इनका एक फ़ाइन सा पेस्ट बना लेंगे। तो बिल्कुल ठंडी हमारी जो कैरी हो चुकी है और अब मैंने यहाँ ले लिया एक जार और जार के अंदर मैं इनको कर दूँगी ट्रांसफ़र। आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा पानी भी ऐड कर सकते हैं। एक cup मैंने डाली है इसमें चीनी और कुछ डाले इसमें पुदीने के पत्ते और अब इसका मैं एक पेस्ट बना लूँगी। अगर आप चाहें तो थोड़ा पानी ऐड कर लीजिए और इसके बाद इसको एक स्ट्रेनर की मदद से छान लेंगे ताकि अगर कोई छिलका या कोई गुठली इसके अंदर रह गई हो, कोई टुकड़ा, तो वो छलनी के अंदर ही रह जाए और हमारा जो पेस्ट है वो अच्छा सा निकल के आए। तो ये लीजिए आम पन्ना बिल्कुल बनकर रेडी है और अब इसे कर लेते हैं सर्व। तो सर्व करने से पहले करेंगे garnish हमारे ग्लासेस को। तो उसके लिए मैंने पीसी हुई शक्कर ली है और थोड़ी सी डाली है उसमें लाल मिर्ची पाउडर। अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे। गिलास के किनारों को मैं अच्छे से नींबू के रस से कोट कर लूँगी और फिर उसको गिलास को इस तरह से हमारे इस मिक्सचर में डिप कर लेंगे। तो आप देखिए बिल्कुल अच्छे से हमारे गिलास डेकोरेट हो चुके हैं। और सबसे पहले इसमें डालूंगी कुटा हुआ पुदीना ताकि अच्छा सा एक फ्लेवर आए। और चार से पांच डाल दिए मैंने Ice cubes. अब डाल देंगे इसमें हमारा आम पन्ना जो हमने रेडी किया था। आम पन्ना से ग्लासेस को बिल्कुल फुल नहीं भरेंगे, आधे से थोड़ा नीचे ही रखेंगे क्योंकि इसमें हमें अभी पानी भी ऐड करना है। और अब मैंने डाल दिया इसमें Chilled water और अब इसे अच्छे से Chilled water डालने के बाद सब मिक्स कर लेंगे ताकि नीचे जो आम पन्ना है और जो कुटा हुआ हमारा पुदीना है वो अच्छे से पानी में मिक्स हो जाए और उस सभी का अच्छा सा एक फ्लेवर निकल के आए। तो ये लीजिए आम पन्ना बनकर बिल्कुल रेडी है। और लास्ट में हल्का सा इसे garnish कर देंगे पुदीने के पत्तों के साथ, एक अच्छा सा लुक देने के लिए। तो ठंडा ठंडा रिफ्रेशिंग सा हेल्दी सा हमारा ड्रिंक बनकर रेडी है और इसे बनाना बिल्कुल इजी है, फटाफट से बन जाता है, काफ़ी हेल्दी भी होता है, गर्मी से काफ़ी बचाता है। जब भी आप घर से बाहर जाए इसे पी के जाए और घर पर आने के बाद भी इसे पीजिए। घर पर कोई गेस्ट आता है तो उसके लिए ज़रूर आम पन्ना बनाइए, ये काफ़ी टेस्टी काफ़ी हेल्दी है। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, कमेंट सेक्शन में कमेंट ज़रूर कीजिएगा कि आपको हमारी रेसिपीज़ कैसी लगती हैं। So don't forget like, share and subscribe my channel. See you guys with next video. Till then, tata, bye bye and thank you for watching.